क्या आपके साथ या आपके श्रमिक साती के साथ काम के दोरान कोई दुरगटना हुई है? क्या दुरगटना होने की स्तीति में पेडित व्यक्ति को तुरंद साहता प्राप्त हुई है? भारत देश में रोजान 133 मजदूर काम के समय दुरगटना का शिकार होता है। बहुत सारे मजदूरों के मोद का पता भी ने लग पाता है। और इस प्रकार परिवार अपने कमाने वाले हाथों को खोड़ देता है। और बहुत सारे परिवार को पुरण मदद भी नहीं मिल पाती है। इसका प्रमुक कारिन यह है कि मजदूर अपने अधिकारों के बारे में नहीं जानता और मुआपजा लेने के नियमों को नहीं जानता। काम के दोरान कोई गंबिर दुरगटना, मुरुत्यू या फिर काम से निर्मान होने वाले बीमारी या फिर शरीर की शक्ति पर असर पढ़ना इन सब के लिए मुआपजा देने का प्रावधान कामगार शतिपूर्ती अधिनियम 1923 में किया गया है। इस अधिनियम के अनुसार नियोक्ता को विडित वक्ति को मुआपजा देने के लिए जिम्मेदार ठहरा गया है। मुरुत्यू के मामले में कम से कम 1,20,000 तक मुआपजा मिलेगा। यदि वक्ति अपंग होता है तो कम से कम 1,40,000 तक उसको मुआपजा मिल सकता है। और कई बार विक्ति को मुआपजा की राशी थेराई जाती है। अवश्य प्राप्त करे। उम्र और आय का प्रमान पत्र भी प्राप्त करे। नियोक्ता को दुरगटना के बारे में लिखित सूसना दी जाए। और दो साल के अंदर लिबर कोट में केज अवश्य धर्च करे। मुआपजा कब नहीं मिलेगा। यदि श्रमिक साती काम के दोराण शराब या नशिली पदार्त का सेवन करता हो तो मुआपजा नहीं मिलेगा। लेकिन वृत्ती होती है तो मुआपजा जरूर मिलेगा। काम के दोराण सुरक्षा उपकरनों का अंदेख्रा करने से मुआपजा नहीं मिलेगा। तीन दिन से कम अस्पताल में भरती रहने पर मुआपजा नहीं मिलेगा। यदि श्रमिक साती की साथ दुरगटना होती है तो, वहां की बिजली की तारित तुरंद बंद करें। 108 पर फोन करके एंबुलस को बुलाए और उसे तुरंद अस्पताल ले जाए। गंबिर दुरगटना तथा मुद्ति की स्थीती में पुलिस रिपोर्ट लिखित में दी जाए। लेबर लाइन नमबर 1800 1800 999 पर फोन करके सलहा ले।